नवश्कार दरूस नूस में आप सभी का स्वागत है 14 फरबरी 2019 को फुलबामा में हुए हमले में जो 40 जवान हमारे शहीद हुए उसको लेकर हम सभी में क्रोध है, हम सभी में गुसा है, हम सभी दुखी है एक और कुन्बा यहां पर घूम रहा है, जिसको आप ITCEL भी कह सकते हैं जितने भी लोग सवाल पूछ रहे हैं, उन पर हमले तेज हो गए हैं यानि सोशल मीडिया पर उन तमाम पतरकारों के उपर हमले इतने तेज हो गए हैं कि उनके परिवार को लेके उनके सोशल मीडिया पेजस पे जाकर वो लोग गालिया दे रहे हैं कि जो पैरा मिलिटरी फोर्स हैं, उनको हर जगह शहीद, शहीद, शहीद के नाम पे पुकारव तो जाता है लेकिन ओन पेपर शहीद का दरजा नहीं दिया जाता है इससे पहले कि मैं अपने इस स्टोरी पे आगे बढ़ूँ, मैं सवाल पूछना चाहता हूँ सवाल पूछना मीडिया का काम है और सवाल हमें पूछना ही चाहिए इन सवालों के बाद मैं इन सवालों को आखिर मैं क्यूँ पूछ रहा हूँ, इस पे भी आओंगा मेरा पहला सवाल, कश्मीर पर हमारी नीती क्यों साफ नहीं है सवाल नमबर दो, शहीदों को शहादत का दरजा सरकारी तोर पर क्यों नहीं दे दिया जाता है पैरा मिलिटरी फोर्स के जो जवान है उनको शहीद का दरजा ओन पेपर नहीं मिलता है ऐसा क्यों? सवाल नमबर तीन शहीदों को जो शहादत के बाद उनके परिवार वालों को रक्म दी जाती है जो पैसा दिया जाता है वो फिक्स्ट क्यों नहीं हो सकता है? हर स्टेट का जो सीम है वो अलग अलग रक्म क्यों देते हैं? राष्टर सुरक्षा पर हम सही नीती क्यों सपष्ट नहीं करते हैं? सपशली कश्मीर को लेकर कॉंग्रेस, पीडिप, नाशनल कॉन्फरेंस, बीजेप, इन तमाम लोगों ने कश्मीर पर राज किया है लेकिन इन सब की नीतियां अलग अलग हैं क्यों हम एक नीती कश्मीर पर लागू नहीं कर सकते हैं. सवाल नमबर पांच, इंटलिजन्स के फेलियर पर सरकार जवाद क्यों नहीं देती हैं? सवाल नमबर छे, कश्मीर पर हमले हमेशा बढ़ क्यों रहे हैं? कभी घटते क्यों नहीं हैं? सवाल नमबर साथ, कश्मीर के युवा टर्रिजम और तर्रस्ट की तरफ क्यों आकर्शित हो रहे है और मेरा आखरी सवाल आखर कब तक हम कश्मीरी पंडितों को कश्मीर से दूर रखेंगे आखर कब हम कश्मीरी पंडितों को उनके घरों तक पहुचाने में सफल नहीं होगे आखिर मैं सवाल क्यों पूछ रहा हूँ क्योंकि कुछ ऐसे लोग हैं जिनको शायद ये सवाल हजम नहीं हो पाते हैं जितने भी पत्रकार सरकार से सवाल पूछ रहे हैं उन सब में एक घेराबंदी सी कर दी गई है सोशल मीडिया पर हम तमाम लोगों के खिलाफ एक आवाज उठने लगी है कि आप सवाल ना पूछें आप सिर्फ वही कहें जो हम चाहते हैं आपसे बुलवाना ऐसा कुछ हमारे साथ भी हुआ हमने एक स्टोरी चलाई थी दो दिन पहले जिसका नाम था अंटोल्ड स्टोरी ओफ कश्मीर जो एक तमिल भाशा में है यहां के काफी सारे लोग जो तमिल भाशी हैं इनको कश्मीर के मसले का कुछ नहीं पता था शायद काफी सारे ऐसे लोग हैं जो हिंदुस्तान में आज भी कश्मीर के मसले को नहीं समझ पाते हैं हम एक उसका हिंदी अनुवाद जल्द ही लेकि आएंगे जिसमें हमने 2300 साल पहले के कश्मीर से लेके आज के कश्मीर तक की तमाम हिस्ट्री तमाम उतार चड़ाव दिखाने की कोशिश करी जो शायद कुछ लोगों को राज नहीं आई उनको ये लगा कि हमने हिंदतु के मुद्दे को छोड़ दिया है हमने मुसल्बानों के का सपोर्ट किया है और इस वजह से हमें खुब गालियां भी पड़ी जो हिस्ट्री है जो इतिहास है उसको अब कभी नहीं बदल सकते है इतिहास एक बार लिखा जाता है जिसके साथ छेड़ चाड़ नहीं करी जा सकती है अब बात करते हैं उन जवानों की जिनकी शहादत के बाद उनको शहीद का दरजा नहीं दिया जाता है अब सही सुन रहे हैं हमारे तमाम टीवी चानल्स हमारे तमाम जो राजनेता है वो धोल पीट रहे हैं नगाडे पीट रहे हैं ये कहके कि शहीद शहीद और शहीद पारा मिलिटरी फोर्सेस के उन जवानों को शहीद का दरजा नहीं दिया जाता है ऑन पेपर जिस तरह से ये बोल रहे है जो शहीद का दरजा है वो Air Force, Army और Navy के जो जवान है वो अगर War Front में शहीद होते हैं उनहीं को शहीद का दरजा दिया जाता है जो हमारे ये 40 जवान शहीद हुए उसके बाद 4 और जवान शहीद हुए जो CRPF के माने जाते हैं उनको on paper शहीद का दरजा नहीं मिल सकता है यानि एक भारत है जहां पर काफी सारे paramilitary forces है, army है, navy है, air force है, इन सभी को हमने grade में श्रेणी में बाट रखा है यानि अगर army में हैं आपको ये चीज़ें मिलेंगी, आप नेडी में हैं आपको ये ये चीज़ें मिलेंगी, आप air force में हैं तो आपको ये तमान चीज़ें मिलेंगी, अगर आप paramilitary force में हैं तो आपको सिर्फ ये मिलेगा लेकिन शहीद का दरजा नहीं मिलेगा 11 जुलाई 2018 की एक खबर है जो एकनोमिक टाइम्स में छपी थी उसमें ये कहा गया यानि जो पैरा मिलिटरी के जो forces है यानि B.S.F. C.R.P.F. C.I.S.F. या फिर आसम राइफल्स इन जैसे जो पैरा मिलिटरी फोर्स है इनके जवान अगर शहीद होते हैं तो आन पेपर इनको शहादत का दर्जा नहीं दिया जाता है यानि शहीद नहीं माना जाता है बात यहीं तक नहीं रुकती है 2017 पे जो मौझूदा सरकार है हमारी B.S.P. के सरकार ये पहले ही बता चुकी है कि पैरा मिलिटरी फोर्स के जवानों का ड्यूटी पर शहीद होने पर शहीद शब्द का इस्तिमाल नहीं किया जा सकता है इसके अलावा 14 मार्ट सन 2017 को लोगसभा में पूछे गए एक सवाल के जवाब में एक रहराज मंतरी किरन रिजोई ने ये साफ किया था किसी कारवाई में मारे गए पैरा मिलिटरी या फिर असम राइफल के जवानों के लिए शहीद शब्द का इस्तिमाल नहीं किया जा सकता है ये हमारे लिए शहीद है, इनको हम शहीद मानते हैं, इनके प्रती जो शहीद जो कागज में आप लिखते हैं, उससे ज्यादा हमारे दिल और दिमाग में इनकी शहादत बस चुकी है क्या आप जानते हैं फुलमामा में मारे गए शहीदों के परिवारों को कितनी राशी मिली ये मेरा एक और सवाल था कि क्यों हम एक राशी फिक्स नहीं कर पाते हैं कि जो हमारे शहीद जवान है उनके परिवारों को कम से कम इतना तो मिल ही जाए ऐसा ही कुछ हुआ, तामिलनाडू के जो दो जवान शहीद हुए थे, उनको 20-20 लाख रुपे की राशी दी गई, इसके अलावा जो जारखंड की सरकार है, उसने 10 लाख रुपे की राशी की घोशना करी, इसके बाद जो बिहार की सरकार है, उसने पहली बार 36-36 लाख सरकार ने देने का वाइदा किया है, इस पर राजनाद सिंग जी का एक बयान हमें याद आता है, जो पिछले साल, शौरद दिवस के दिन उन्होंने खुब हुंकार भर कर कही थी, जो जवान अपने करतब्य का पालन करते हुए शहीद हो जाते हैं, खैर उनकी जिन्दगी की कोई कीमत तो नहीं लगाई आ सकती, लेकिन मेरा अप मैंने सहसला किया, किसी भी सुरक में एक करोड से कम की धनरासी उन परिवार के सबस्यों को प्राप्त नहीं होनी चाहिए, अधिक प्राप्त हो जा हमको यह मन्यूर है, लेकिन कम की धनरासी प्राप्त नहीं होनी चाहिए, और आज मुझे यह कहते हुए ब ख़ाइद होता है उसको कमसे कम एक करोड रुपे कर देना चाहिए एक करोड रुपे के लिए मैं हाथ पहला के पूरे देशवास्यों से बोल सकता हूँ कि हमारे शहीदों को 1 करोड रुपे दे दिया जाए तो राजनाथ सिंह के इस बयान के बाद भी आज इस तरह के हरकते क्यों हो रही हैं कोई सरकार उनको 10 लाख रुपे की घोशना करती है और कोई 20 लाख या फिर राजनात सिंग जी के कहरे अनुसार एक करोड रुपे हाल ही की बात है कश्मीर में हुए एक आतंगवादी हमले में CRPF के एक जवान मुजाहिद जो बिहार से आते हैं वो शहीद हो गए उसके पश्चाद बिहार की सरकार ने उनको सिर्फ और सिर्फ पांच लाख रुपे का मुआफजा देने का एलान किया जिस पर जो वो परिवार था यानि शहीद मुजाहिद के जो भाई है चोटे भाई और जो उनकी बीवी थी उन दोनों ने ही ये कहा जो हमारे घर परिवार का जो सदस्य है जो शहीद हुआ है वो सड़क के किसी आक्चिडंट में नहीं मारा गया है वो बिमार होके नहीं मरा है नहीं वो शराप पी कर मरा है वो शहीद हुआ है दुश्मनों से लोहा लेता लेता मारा गया है उसके लिए आप पांच लाख र जिनकी उम्र सिर्फ 22 साल थी, वो शहीद हो जाते हैं, उनके परिवार को जो बंगाल की सरकार है, ममता बैनर जी की सरकार है, वो दो लाक रुपे मौवजे का एलान करती है, सोचके देखिए एक जवान लड़का जिसकी उम्र सिर्फ 22 साल थी, वो शहीद हो जाते हैं, हमारे पेंटिंग ही 2-3 करोड रुपे की बिख जाती है जो इनके कैबिनेट के मंतरी है उनकी तनखुआ इससे कई गुरा जादा हो जाती है लेकिन ममताब एनरजी का दिल नहीं खोला एक ऐसे शहीद के लिए जो उनहीं के स्टेट का था जिसको 2-0,000,000 रुपे का मुवज़ा देने का इलान किया गया इस पर उनके पिता ने ये कहा कि मुझे ये पैसे नहीं चाहिए मेरा बेटा शहीद हुआ है और शहाधत के लिए सिर्फ 2-0,000 रुपे का तमाचा हमें नहीं खाना है उसके पश्चाद गंगाधर के अंतिम संसकार के लिए उनके पिता ने 10,000 रुपए का कर्ज लिया क्या इससे ज्यादा शर्मनाग बात कुछ हो सकती है भारत में इसके बाद 36 गर से हम एक घटना बताते हैं नकसली हमले में CRPF के एक जमान अजय कुमार शहीद हो जाते हैं उनको भी बिहार की सरकार सिर्फ 5,000,000 रुपए का मौवज़ा ओफर करती है जिस पे उनकी पत्नी उसको ठुकरा देती है राजनाच सिंग एक तरफ एक करोड रुपए मौवज़ा देने का एलान करने की कोशिश करते हैं और दूसरी तरफ सारी राज्ये की सरकारे इस तरह से मौलभाव करती नजर आती है आखिर क्यों हम अपने देश के जवानों को एक सही माइने में शहीद का दरजा नहीं दे पाते है यानि जो पैरा मिलिटरी फोर्स के जवान है उनको शहादत का एक तोहफ़ा जो कहा जाता है शहीद होने का वो क्यों नहीं मिलता है उसके पश्चाज जो एक रक्म है जो उनके परिवार वालों को पहुँचनी होती है वो ज्यादा से ज्यादा क्यों नहीं होती है यकीनन एक करोड रुपे भी कम होते है एक शहीद के परिवार वालों के लिए जिसने अपना जवान बेटा खो दिया है भारत में नजाने कितने करोडों का घपला हो जाता है क्या हम 40 जवानों को 40 करोड रुपे नहीं दे पाते है राश्टर की सुरक्षा पर हमारी पॉलिसी साफ क्यों नहीं है इंटलिजन्स के फेलियर पर जो सरकार है वो चुप क्यों है आई बी का अलर्ट था आई बी ने पहले ही इसाफ स्पष्ट कर दिया था कि इस तरह का कोई ना कोई हमला होने वाला है तो क्यों हमारी जो जवान थे बरफबारी के चलते जब वो सड़क वहां पर रुक गई थी तो क्यों उनको एरलिफ्ट नहीं किया गया उनको अपनी अपनी जगह क्यों नहीं पहुँचाया गया क्यों उनको सड़क के माध्यम से श्री नगर तक ले जाया गया सतर बसों में भर कर जब एक राजनेता अपने एक एलेक्शन कैंपेन के ले जाता है तो वो उसको हेलिकॉप्टर मोहिया किया जाता है जो राजनेता है वो अपने ही इलाके में भी अगर उसको घूमना हो तो वो हेलिकॉप्टर या फिर हवाईजाज का इस्तिमाल करता है यह हमारे देश के वो जवान है जो हमारी सुरक्षा में दिन रात एक करते है हमारा जो फञांशल सिस्टम है जो हमारा बजट है डिफेंस के लिए सबसे जादा रखा जाता है यानी जो पैसा हम टाक्सपेर्स देते हैं इनको तो वो पैसा जाता कहा है क्यों इनको एरलेफ्ट नहीं किया जाता है वो भी तब जब हमला होने का अंदेशा पहले से ही था intelligence report के तरफ गौर क्यों नहीं किया गया दुनिया में कुछ ऐसे देश है जिनका जो GDP है जिनका जो economy है वो सिर्फ हत्यार बेच कर ही चलता है ऐसे देशों में सबसे जो number one है वो है अमरीका अमरीका की जो policy है वो कभी पाकिस्तान के साथ खड़ी होई दिखती है कभी वो हिंदुस्तान के साथ यानि जो अमरीका का जो पूरा जो असला बेचने का जो market है जो पैसा बनाता है वो है 47,000,000,000 डॉलर रुपए प्रतीस साल यानि हर साल वो इतने रुपए का असला बेचता है उसके बाद नमबर आता है रूस का रूस 33,000,000,000 डॉलर का बिजनस कर लेता है हर साल इसके बाद बात आती है चाइना की चाइना भी इसमें है आठ हजार आठसो अठावन मिलियन यू एज डॉलर का ये भी बिजनस करता है इसके बाद आप देखे हैं हतियार बेचकर बृतन 6,542 मिलिए यू एज डॉलर का बृतन भी हतियार बेचता है हम लोग सिर्फ खरीदते हैं हम बनाते नहीं हैं और ये दोनों ही मुलक पाकिस्तान और हिंदुस्तान ये दोनों ही आजादी के बाद से ही सिर्फ हत्यार खरीद रहे हैं हमने अगर ये पैसा हमारे देश के प्रगदी पे लगाया होता तो शायद दोनों ही मुलक, पाकिस्तान और हिंदुस्तान दोनों ही मुलक आज पूरी दुनिया के सबसे ताकतवर्ग मुलकों में से एक होते हम दोनों ही मुलकों को तो इन तमाम फिरंगियों ने ऐसे उलजा रखा है कि आप पाकिस्तान पे हमला करें और आप हिंदुस्तान पे हमला करें अगर आप मौलाना मसूर अजहर की बगर बात करें तो हम उसको टेर्रिस्ट मानते है लेकिन चाइना उसको टेर्रिस्ट नहीं मानता है चाइना उसको एक VVIP ही मानता है जो उसके मित्र देश पाकिस्तान का एक बहुत प्रचलित चहरा है इरान के अगर आप बात करें अमरीका इरान को अपना दुश्मन मानता है लेकिन रश्या ऐसा नहीं मानता है रश्या इरान को अपना दोस्त ही मानता है अगर युक्रेन की बात करें तो युक्रेन में भी रशिया, रूस युक्रेन के साथ है लकिन अमरीका उसके अलट opposite खड़ा है। सीरिया की अगर आप बात करें सीरिया में जो ISIS के हमले होते हैं वहाँ पर तो रूस और अमरीका दोनों ही आमने सामने हैं। सिर्फ हिंदुस्तान में ही टेरिजम के उपर जो पॉलिसी है वो साफ नहीं है बलकि पूरी दुन्या भर में टेरिजम की पॉलिसी साफ बश्ट नहीं है एक देश के लिए कोई अच्छा है तो दूसरे देश के लिए कोई बुरा है अलकाइदा की जो पैदाईश है वो अमरीका की है और अंत में अलकाइदा के ही खिलाफ अमरीका ने जंग छेड़ दी थी और एक ऐसी जंग छेड़ी की एक पूरा का पूरा देश तबहा हो गया यानि आप असला बनाते हैं इसका मतलब ये नहीं कि एक कंट्री आपको मिल जाए जहां पे आप बंदूके दाग दे गोलिया दाग दे और वहां की जो आम जनता है उसको मार डाले जब तक भारत और पाकिस्तान इस तरह से असले बारूत खरीदना बंद नहीं करेगा शायद हमारे देश में या फिर पाकिस्तान में भी टेररिस्म का जो आतंक है वो खतम नहीं होगा यूरी हमले का जवाब हमें देना ही चाहिए फुलवामा हमले का जवाब भी हमें देना चाहिए लेकिन ये भी सोचना चाहिए अमरीका, रूस, चाइना जैसे जो देश है ये किस तरह का खेल हम लोगों के साथ खेल रहे हैं ये वो तमाम देश हैं जिन्होंने हमें एक मारकेट बना के रख दिया है हमारे बाजारों पे ये सिर्फ अपने असले बेचना चाहते हैं और उस असले को बेचने के लिए इस तरह के टर्रिस्ट को भी ये लोग पना देते हैं उनको ये उकसाते हैं ताकि वो हमारे उपर हमला करें और हम और असला खरीदें और गोला बारूद इन लोगों से खरीदे और इनकी जो बाजार है वो हमेशा सच दे रहे क्या आप चाहते हैं कि इस तरह का बाजार और आने वाली जनरेशन भी देखें क्या आप चाहते हैं कि इस तरह का कश्मीर आने वाले और जमाने तक भी रहे हमारे शहीदों को हम सलाम करते हैं नमन करते हैं और इसी के साथ आप सभी से इजादत चाहते हैं जरा सोचिए क्या हमें कश्मीर और असला बारूत में किसको चुनना चाहिए कमेंट बॉक्स में लिखें क्या हमारा साथ रूस अमरीका हमेशा देता रहेगा यकीनन नहीं 70 सालों में हमने कभी कुछ नहीं पाया सिर्फ खोया है कश्मीर में कम से कम अब तो हम जाग जाएं असला बारूत से आगे बढ़कर अतंक वादियों को जड़ से हटाएं उन लोगों को नहीं जो वहां की आम आवाम है जिसका टर्रस से कुछ भी लेना देना नहीं है बने रहे हमारे साथ दरूस्ट न्यूस जो आपको तमाम खबरे दिखाता है जो सीधे आपके जड़ों से जड़ी होती है सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको तमाम खबरे मिलती रहें जो सिर्फ हम आपके लिए बनाते हैं धन्यवाद